दोस्तों, आज हम बात करेंगे Chandrayan 3 के बारे में। भारत का चंद्रयान बहुत ही जल्दी दुनिया के सामने भारत का परचम लहराने के लिए तैयार है। Chandrayan 3 बहुत ही तेजी से दहाड़ मारता हुआ चांद की ओर बढ़ रहा है। Chandrayan 3 की दहाड़ से चीन और नासा दोनों घबराए हुए हैं। Chandrayan 3 ने अभी अभी जो तस्वीर भेजी है उसमें बहुत ही अजीब सी चीजें नजर आ रही है, जिसे देखने के बाद वैज्ञानिक भी हैरान हो चुके हैं। चंद्रयान जब से चंद्रमा की कक्षा में गया है तभी से वहां से रहस्यमयी खुलासे कर रहा है। सबसे पहले चांद की ऑर्बिट में पहुंचने के बाद Chandrayan 3 ने वहां से पहले मैसेज भेजा कि मैं Chandrayan 3 हूं, मैं चांद की कक्षा में पहुंच गया हूं और मुझे चांद का गुरुत्वाकर्षण महसूस हो रहा है। ये सुनते ही वैज्ञानिकों के चेहरों पर खुशी आ गई। Chandrayan 3 ने अभी अभी जो तस्वीर भेजी है उसे देखकर पूरी दुनिया में हड़कंप मच गया है। दोस्तों, चांद पर जाने की वैज्ञानिकों की होड़ अभी से शुरू नहीं हुई है, बल्कि जब से अमेरिका ने चांद पर इंसान को उतारा था उसी समय भी रशिया से अमेरिका की होड़ लग गई थी। लेकिन आज तक जितने भी मिशन चांद पर किए गए थे उनमें से किसी भी मिशन में चांद के दक्षिण वाले इलाके में जाने के बारे में सोचा भी नहीं था। लेकिन इसरो के Chandrayan 3 मिशन ने चांद पर उतरने से पहले ही दुनिया के वैज्ञानिकों को हैरान करना शुरू कर दिया है। यानी दुनिया के वैज्ञानिक तो ये देख रहे थे कि चंद्रयान चांद पर उतरकर जानकारी देगा, लेकिन अभी ताज़ा अपडेट के बारे में बात करें तो इसरो ने जानकारी देते हुए बताया है कि Chandrayan 3 चांद के बहुत ज़्यादा नज़दीक चला गया है। अभी चांद के तीसरे राउंड में Chandrayan 3 चक्कर लगा रहा है, जहां पर इसकी चांद से सबसे नज़दीकी दूरी 174 किलोमीटर है और सबसे दूर की दूरी 1437 किलोमीटर है। मतलब अब वह दिन दूर नहीं जब Chandrayan 3 चांद को अपनी मुट्ठी में कर लेगा। 14 तारीख तक तो यह इसी कक्षा में चक्कर लगाता रहेगा, लेकिन 14 अगस्त के दिन में दोपहर 11:30 से 12 बजे के बीच अगली कक्षा में प्रवेश कर जाएगा। लेकिन जैसे जैसे Chandrayan 3 चांद के नजदीक आता जा रहा है वैसे वैसे वैज्ञानिकों की धड़कनें बढ़ रही है, क्योंकि इस मिशन का सबसे मुश्किल पड़ाव ही चांद की जमीन पर सही सलामत उतरना है। उसके बाद लोग 16 अगस्त के दिन की राह देख रहे हैं। ये दिन हम सबके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि इस दिन Chandrayan 3 अपने मकसद के आखिरी पड़ाव पर पहुंच चुका होगा और यही वह दिन होगा जब इसका मॉड्यूल विक्रम लैंडर से अलग हो जाएगा। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि आखिर वैज्ञानिक इस काम को कैसे अंजाम देंगे। दरअसल ये काम वैज्ञानिक बड़ी ही चतुराई से करने वाले हैं। दोनों को आपस में जोड़ने वाले जो हुक लगे होते हैं उसको वैज्ञानिक खोल देंगे। इसके बाद पिछले हिस्से की रफ्तार धीरे धीरे कम हो जाएगी और आगे के इस हिस्से की रफ्तार स्थिर रखी जाएगी, ताकि आगे वाला हिस्सा अपनी कक्षा में आगे बढ़ जाए और पिछले वाला बिना किसी नुकसान के अलग हो जाए।
इसके बाद Chandrayan 3 के दोनों ही सिलेंडर और प्रोपल्शन मॉड्यूल चांद की 100 गुना 100 किलोमीटर की कक्षा में अलग अलग राउंड काटते हुए लैंडर चंद्रमा की सतह पर उतरने के लिए आगे बढ़ेगा। यहां से आगे इसका सफर बहुत मुश्किल होने वाला है। आगे की जानकारी देने से पहले आपको बता दें कि आखिर अब Chandrayan 3 ने क्या खुशखबरी भेजी है। दरअसल चांद के जिन गड्ढों की बात दुनिया भर के वैज्ञानिक कर रहे थे, उन गड्ढों को असल में Chandrayan 3 ने बता दिया है। हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि चांद के दक्षिण वाले इलाके में बहुत बड़े बड़े गड्ढे मौजूद हैं। उनमें से कुछ का आकार तो कई किलोमीटर में फैला हुआ है। ऐसे गड्ढों को देखकर कोई भी स्पेस एजेंसी वहां पर अंतरिक्ष यान को उतरने से पहले कई बार सोचते हैं। इन्हीं डरावने गड्ढों की तस्वीर Chandrayan 3 ने दुनिया के सामने भेजी। इस तस्वीर को देखकर इसरो के वैज्ञानिकों की आंखें खुशी से भर गई जब Chandrayan 3 के अंदर लगे हुए हाई रेजोल्यूशन कैमरे ने चांद की खूबसूरत तस्वीरें कैप्चर की। फोटो के अलावा Chandrayan 3 ने वहां का लंबा वीडियो भी बताएं, जिसे आप इस समय अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और इसे देखकर हर एक भारतीय नागरिक का सीना गर्व से चौड़ा हो चुका है। दोस्तों, हमारे इसरो के वैज्ञानिकों ने पहले ही हर चीज़ की गणना कर ली थी और अब उसी के प्लान अकॉर्डिंग Chandrayan 3 आगे बढ़ रहा है। आगे के प्लान की बात करें तो वैज्ञानिक अब धीरे धीरे उसके आर्बिट को छोटा करते जाएंगे और उस हिसाब से चंद्रयान चांद के नज़दीक चला जाएगा। लेकिन इसका चांद पर नीचे उतरने का जो प्रोसेस शुरू होगा उस समय होगा जब चंद्रयान से 36 किलोमीटर पर रहेगा और वहां से Chandrayan 3 दक्षिणी ध्रुव में मौजूद अपनी लोकेशन को देखेगा। दोस्तों, यहां इसरो के वैज्ञानिकों ने अपना तेज दिमाग का इस्तेमाल करके अपने यान को सीधा लैंडिंग के लिए नहीं भेजा है, बल्कि वह धीरे धीरे आर्बिट बदलकर चंद्रमा की तरफ अपने कदम आगे बढ़ा रहा है। उसके पीछे की वजह यह है कि जिन देशों ने भी चांद पर सीधे लैंडिंग करने की कोशिश की वह सभी अंतरिक्ष यान क्रश हुए हैं। लेकिन इसरो की सूझबूझ से हमारा मिशन सफलता के कदम छूने के लिए तेजी से आगे बढ़ रहा है और उम्मीद है इस बार हमारा लैंडर सफलतापूर्वक चांद की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कर जाएगा। सॉफ्ट लैंडिंग करने के लिए इस बार अंतरिक्ष यान में जो उपकरण लगाए गए हैं वे बहुत ही ज़्यादा एडवांस और हाई टेक्नोलॉजी वाले हैं। Chandrayan 3 को हर परिस्थिति में सटीक जानकारी देने वाले लेजर डॉपलर नाम का उपकरण इसके अंदर लगा हुआ है। इसका काम उतरते वक्त चांद की जमीन पर लेजर फेंकना है ताकि दूर से पता चल जाए कि जहां पर लैंडर को उतरना है वहां पर कोई बड़ा गड्ढा तो नहीं है। इसके अलावा यह और दो दिशाओं में भी लेजर भेजेगा।
ताकि पता चल सके आगे पीछे साइड में कोई ऐसी चीज है जिससे चंद्रयान टकरा सकता है। उसके अलावा इसके अंदर एक और उपकरण लगा हुआ है जो कि है LBC camera. इसका काम लैंडर के उतरते समय जमीन के नीचे की तस्वीर लेना है। फिलहाल यह अभी तेजी से चांद के नजदीक आता जा रहा है और उसकी चांद से दूरी भी बहुत ही कम है। ये चांद की सतह पर लैंड करने से पहले टोटल 5 ऑर्बिट से होकर गुजरेगा। इस प्रक्रिया के दौरान इसकी स्पीड भी धीरे धीरे कम होती रहेगी। चांद की कक्षा में पहुंचने का सिलसिला 6 अगस्त से शुरू हुआ था। उस दिन रात 11 बजे के आसपास इसके ऑर्बिट में बदलाव करके वैज्ञानिकों ने इसे चांद की अगली कक्षा में डाल दिया और फिर उसके 3 दिन बाद यानी 9 अगस्त को दोपहर 2 बजे करीब 4 से 5 हजार किलोमीटर की हाइट पर पहुंच जाएगा। हमारा चंद्रयान 14 अगस्त दोपहर 12 बजे के आसपास चौथे ऑन ऑर्बिटर पर पहुंचेगा और उसमें चांद और उसके बीच की दूरी सिर्फ 20,000 किलोमीटर रह जाएगी। 16 अगस्त की सुबह 8:30 बजे के आसपास पांचवी और अंतिम कक्षा में एंटर करेगा और उसे समय ये 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर चांद का गोलाकार चक्कर लगा रहा होगा। 16 अगस्त का दिन इसरो के वैज्ञानिकों के लिए बहुत ही खास होने वाला है। साथ ही मिशन का भी एक महत्वपूर्ण पड़ाव है, क्योंकि यही वह दिन है जब Chandrayan 3 का प्रोपल्शन मॉड्यूल इसके लैंडर से अलग हो जाएगा। इसके बाद 18 और 19 अगस्त का दिन भी इसके लिए खास है, क्योंकि उस दिन चंद्रयान के डीऑर्बिटिंग की प्रक्रिया की जाएगी। आसान भाषा में कहे तो जो 100 किलोमीटर का रास्ता होगा उसे भी धीरे धीरे राउंड के जरिए काम किया जाएगा। इसके बाद चंद्रयान की असली कहानी शुरू होगी, जिसका वैज्ञानिक पिछले 42 दिनों से इंतजार कर रहे थे। 23 अगस्त को शाम 5:47 पर हमारा लैंडर चांद की सतह पर अपने कदम रखेगा और वह हर भारतीय के लिए गर्व का क्षण होगा। मगर दोस्तों, अभी चंद्रयान का चांद की स्तर पर पहुंचने का सफर लंबा है और यह समय Chandrayan 3 के लिए इतना नाजुक है कि इसके ऊपर हर वक्त मुसीबत मंडरा रही है और कदम कदम पर अलग अलग तरह के चैलेंज का सामना करना होगा। इसके बारे में दूसरों का भी कहना है कि अब असल खतरों का खेल शुरू हो चुका है और हर एक भारतीय भी यही चाहता है कि Chandrayan 3 मिशन पूरा हो। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही और आगे भी आपको हमारे चैनल पर इस तरह के वीडियो मिलती रहेगी। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।